गुड इवनिंग एवरीवन, सबको good evening. Kamlesh, Namita, Shikha, Sunil Kumar, Kalpana Kumari, Ruchika, Anju, Neelam and Nisha. Good evening सबको। मेरी आवाज ठीक आ रही है? ओके, चलिए ठीक है। पिछली क्लास में हमने 50 क्वेश्चन किए थे, आगे के 50 जो हैं आज हम देखने वाले हैं। चलिए, यहाँ तक हमने कर लिया था। भाषा के तत्वों में शामिल कौन सी चीज नहीं थी, तो इसमें रहेगा आपका व्याकरण। ठीक है, व्याकरण क्या है? व्याकरण शास्त्र के जरिए हम भाषा को पढ़ सकते हैं, ठीक है, <clears throat> समझ सकते हैं, उसके बारे में जान सकते हैं। अब आगे देखते हैं, आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। एक अच्छा जो पत्र होता है वह किसके व्यक्तित्व का प्रतिबिंब माना जाता है? यहां से हम स्टार्ट करने वाले हैं इसको आज। तो चलिए देखते हैं क्या होगा इसका राइट आंसर। प्रयोजन मूलक हिंदी से संबंधित कुछ प्रश्न है ये, इनको एक बार आप लोग देख लीजिए। लिखा गया है कि एक जो अच्छा पत्र रहता है वह किसके व्यक्तित्व का प्रतिबिंब माना जाता है। 24 में से अभी तक केवल 14, 15, 16 लोगों ने आंसर किया है। कोशिश करनी है सब लोगों ने आंसर करने की, और जितने भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे उसी में से ही हैं जो आपने फिलहाल अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था। ठीक है, तो भारतीय काव्य शास्त्र साथ साथ में पढ़ते रहना। मैंने पहले भी बताया था आपको कि भाई वहां से प्रश्न आपको पूछ सकता है। 4 लोगों ने गलत कर दिया, ऐसे कैसे कर दिया, नहीं होना चाहिए था गलत। तो अच्छा पत्र जो है ये होता है प्रेषक, जो भेजने वाला होता है, जो उसको लिखता है, उसका व्यक्तित्व झलकता है एक अच्छे पत्र में। ठीक है, प्रेषिती और प्रापक जो है दोनों एक ही चीज है, उसको आप ध्यान में रखें कि जो पत्र को प्राप्त करता है उसको प्रेषिती, ठीक है, या फिर प्रापक या प्राप्तकर्ता ऐसे भी कहा जाता है। ठीक है, तो पत्र से संबंधित ये चीज महत्वपूर्ण है, याद रखना है इसको। नेक्स्ट है, अभिवादन का प्रयोग किस पत्र में होता है? ये भी आसान सा क्वेश्चन है, इसका भी आपको पता होना चाहिए कि जो अभिवादन होता है इसका प्रयोग जो है वो किस में रहता है ज्यादातर। ठीक है, इजी क्वेश्चन है सारे, उतने ज्यादा मुश्किल नहीं है। शाबाश शाबाश शाबाश। अभिवादन का प्रयोग जो है किस प्रकार के पत्र में किया जाता है?
यस, बहुत बढ़िया, बारह लोगों ने ठीक किया है, आठ लोगों ने इसमें गलत कर दिया, आठ लोग जो है इसको गलत कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर था ये था सामाजिक पत्रों में हम ज़्यादा क्या करेंगे, अभिवादन करेंगे, आपका स्नेही, आपका वैसा, है ना, ऐसी चीज़ें ज़्यादातर रहती हैं सामाजिक पत्र में। कार्यालय और वाणिज्यिक पत्र में ज़्यादातर अभिवादन वगैरह करने की आवश्यकता हमें नहीं रहती। ठीक है, ध्यान देना इसको, ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, हो सकता है ऐसा प्रश्न आपको पूछें। प्रस्ताव जिसको अंग्रेजी में कहते हैं रेजोल्यूशन, कई बार ये भी प्रश्न रहता है और इसी को ही बोला जाता है संकल्प, ये भी ध्यान रख लेना, कई बार संकल्प भी रहता है और प्रस्ताव वहां पर दिया नहीं रहेगा। तो एक चीज तो ये याद रखें आपकी, जो आपका प्रस्ताव है, है ना, उसको ही संकल्प बोला जाता है और संकल्प का अंग्रेजी पर्याय जो है वो क्या है, ये है आपका प्रारूप। ठीक है, एक बार इसको आपको देखना है, इसको भी प्रश्न में पूछ सकते हैं आपको कि भाई प्रारूप से क्या अभिप्राय है या क्या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर प्रश्न इससे पूछा गया है कि जो आपका ये प्रस्ताव है इससे क्या बोला गया है आपको, इससे सिंपल सी चीज आपको पूछी गई है कि इसके कितने भाग होते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको जानना जरूरी है कि एक प्रस्ताव के जो है वो कितने भाग हैं। चलिए देखते हैं कितने लोग इसको ठीक करेंगे। आसान सा क्वेश्चन है ये भी। हम्म, इसको थोड़े से कम लोगों ने ठीक किया है, ऐसा क्यों? ये पढ़ के नहीं आए आप लोग। जो पत्र के प्रकार थे, मैंने पहले भी बोला था कि उनको एक बार जरूर पढ़ना है आपने, जो सरकारी पत्र हैं देखिए। तो इसमें आपके चार भाग रहते हैं। ठीक है, कितने भाग हैं? चार, तीन नहीं होंगे, चार होंगे। ज्यादातर लोगों ने तीन किया है इसमें। शुरुआत में रहेगा इसकी पृष्ठभूमि, ठीक है, रेजोल्यूशन में कि भाई कोई भी काम अगर आप कर रहे हैं, कोई भी रेजोल्यूशन ला रहे हैं, तो पहले पहले उसका एक बैकग्राउंड रहेगा। फिर जो भी उसमें समस्या इत्यादि हैं उससे संबंधित जो भी आपके आदेश इत्यादि हैं उनकी उनको रखा जाएगा। फिर जो उसका रेजोल्यूशन है उसकी पूरा एक उसकी रूपरेखा तैयार की जाएगी। ठीक है, और लास्ट में जो है जिन जिन अधिकारियों इत्यादि को उसका जो मतलब रेजोल्यूशन जो भेजना है, फिर वो चीज़ रहेगी कि किस किस को भेजना है। तो ये चार भाग हैं इसके, इसको देख लेना आपने एक बार फिर से, हो सकता है इससे यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएं। ठीक है, और इसमें जो जांच आयोग और समितियां वगैरह जो रहती हैं उनको सूचना जो है इसमें रहती है, ये बात आप ध्यान रखें यहाँ पर। ठीक है, प्रस्ताव इसके कितने भाग हैं? चार भाग हैं। नेक्स्ट है टाइप का हिंदी पर्याय क्या है। ये तो बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है, ये गलत नहीं करना है, अगर ये गलत कर देंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगी।
टाइप का हिंदी पर्याय क्या है? एक बार इसको देख लीजिए, बिल्कुल आराम से समझ के करना है इसको, और इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अभी तक तो हो जाना चाहिए थे इसके आंसर, अभी तक सिर्फ सोलह लोगों ने आंसर दिया है। हम्म, कुछ लोग क्लास से निकल गए, ऐसा क्यों? शाबाश शाबाश शाबाश। तीन लोगों ने आंसर नहीं किया इसका, बाकी लोगों ने तो ठीक कर दिया। उपेंद्र कौर ने सबसे पहले आंसर दे दिया, क्या बात है, बहुत बढ़िया। दस लोग ही ठीक कर रहे हैं और दस लोग गलत कर रहे हैं। जितने लोग, देखिए टाइपिंग, टाइपिंग लिखना नहीं होता है, वो तो राइटिंग होता है, ठीक है। तो चुनना भी नहीं होगा, चलिए तो खैर इसने इसमें किया नहीं आपने। मुद्रण भी नहीं होगा, ये पर टंकन होगा इसका सही आंसर, ठीक है, टंकन करना, ठीक है। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान रखिए इसको। नेक्स्ट है, जब एक ही सूचना या आदेश कई मंत्रालयों, विभागीय कार्यालयों आदि को भेजना होता है तो इसके लिए लिखा जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? ये आपको याद रखना है, ठीक है। एक बार इसको भी देखिए, एक ही सूचना या कोई आदेश है या फिर आपका निर्देश है, है ना, जब वो कई मंत्रालयों, विभागों इत्यादि को भेजना होता है तो वैसे पत्र को कैसा पत्र कहा जाता है? ठीक है, चलिए इसको देखते हैं एक बारी। शाबाश शाबाश शाबाश। दो लोगों ने आंसर नहीं किया इसमें, केवल कितने लोगों ने किया है? सात लोगों ने, और तेरह लोग इसको गलत कर रहे हैं। ये देखिए, एक ही सूचना आदेश कई मंत्रालयों में जा रही है, गश्त लगा रही है एक तरीके से, वो गश्ती चिट्ठी बोलते हैं उसको, इसी को ही कहा जाता है परिपत्र, ठीक है। और परिपत्र को अंग्रेजी में क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सर्क्यूलर, ठीक है। ये भी आप याद रखिए, ये भी प्रश्न कई बार पूछ सकता है आपको कि सर्कुलर का अंग्रेजी पर्याय क्या है, तो याद रखिएगा या तो गश्ती चिट्ठी या परिपत्र, कि भाई वो पूरा परिक्रमा कर रहा है एक तरीके से, हर एक विभाग में जा रहा है, है ना। जैसे शिक्षा विभाग का एक पत्र है तो वो शिक्षा मंत्रालय में भी जाएगा, ठीक है, और दूसरी जगह भी जाएगा, है ना। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखिए इसको, ओके। तो अधिसूचना तो आप सब लोग जानते हैं कि ये कि जो किसी भी चीज़ की कोई एडवर्टाइजमेंट जब निकलती है, है ना, कार्यालय आदेश का मतलब है जब एक ही विभाग या एक ही मंत्रालय की ओर से जो है अपने कर्मचारियों के लिए कोई आदेश जारी किया जाता है तो वो कार्यालय आदेश हो जाता है। प्रेस विज्ञप्ति यानी कि प्रेस में जो भी न्यूज़ वगैरह हमने लगानी रहती है उसको हम प्रेस विज्ञप्ति के नाम से जानते हैं, ठीक है। इनमें से किसे प्रथम पुरुष में लिखा जाता है? इनमें से एक चीज ऐसी है, बाकी तो सारी अन्य पुरुष में ही लिखी जाती है, लेकिन एक चीज ऐसी है जो प्रथम पुरुष में रहता है, वो कौन सी चीज है?
शाबाश शाबाश शाबाश। प्रथम पुरुष में लिखा जाने वाला पत्र कौन सा है? रंजना, हिमाचली, सुनील एंड उपेंद्र, चार लोगों ने ठीक किया इसको। ये है कार्यालय ज्ञापन। बस आपको सिर्फ पीडीएफ देखनी थी, उसी में ही आंसर मिल जाने थे आपको, पर आप लोगों ने शायद नहीं देखे या फिर ऊपर ऊपर से ही देखा कि ठीक है हो जाएगा, है ना, ऐसा सोचा, ऐसा नहीं है। तो ये भी अन्य पुरुष में, ये भी अन्य पुरुष में, अधिकतर जो पत्र हैं वो आपको अन्य पुरुष में ही दिखेंगे, लेकिन कार्यालय ज्ञापन जो है आपको प्रथम पुरुष में ही दिखेगा। ओके, किस पत, किस प्रकार के पत्र प्राय इस वाक्य से शुरू होते हैं कि मुझे यह निर्देश हुआ है? ये आपको बताना है। कैसे पत्र जो हैं इस वाक्य से आरंभ होते हैं। इजी क्वेश्चन है ये भी, लेकिन आज गलतियां बहुत ज्यादा हो रही हैं। हालांकि मैंने पिछले कल बताया भी था कि भाई आज भी आपका टेस्ट होगा, पढ़ के नहीं आए ऐसा लग रहा है। किस प्रकार के पत्र इस वाक्य से शुरू होते हैं? शाबाश, चौदह लोगों ने ठीक किया है, हम्म, छह लोगों ने गलत कर दिया इसको। सामाजिक पत्र कहाँ से होंगे? सामाजिक पत्र में तो किसी को कोई निर्देश नहीं होता, वो आपकी इच्छा है कि आपने कैसे लिखना है उसको, है ना। जो आपके सरकारी, जिसको आप ऑफिशियल लेटर कहते हैं, वो रहते हैं आपके कैसे, इस वाक्य से शुरू होते हैं। अर्ध सरकारी पत्र को कहते हैं डेमी ऑफिशियल, ये भी ध्यान रख लेना, डेमी ऑफिशियल, ठीक है, लेटर, इसको याद रखिएगा, डेमी ऑफिशियल लेटर अर्ध सरकारी, और सरकारी मतलब ऑफिशियल लेटर, ये लिखे जाते हैं आपको इस तरीके से, है ना। तो इसको आप यहाँ पर ध्यान में रखिए। और अर्ध सरकारी पत्र में जो है वो शुरुआत में तो कुछ भी ऐसी कोई चीज नहीं रहेगी, लेकिन अंत में उसमें जरूर रहता है कि आपका लिख, आपका लिखा जाता है इसके अंत में, आपका, आपका के बाद सीधे क्या हो जाते हैं, सिग्नेचर हो जाते हैं, है ना, और नाम नूम इत्यादि भी जो इसमें नहीं रहता। तो ये प्रश्न भी आपको बन सकता है कि किस प्रकार के पत्र में आपका, भाई अंत में जो है आपका लिखकर केवल हस्ताक्षर किए जाते हैं, नाम नहीं। तो याद रखना अर्ध सरकारी पत्र में, ठीक है, ये ध्यान दीजिए। किस प्रकार के पत्र में पहले भेजे पत्र की भाषा को दोहराने के लिए खेद व्यक्त किया जाता है?
इसको बता दीजिए अब कि भाई ऐसा कौन सा पत्र रहता है जिसमें पहला जो भेजा गया पत्र है उसकी भाषा को दोहराया जाना के लिए जो है खेद व्यक्त किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर आंसर हुआ है केवल नौ लोगों का सही। हम्म, उपेंद्र ने सबसे पहले जवाब दिया, क्या बात है। नौ लोग गलत कर रहे हैं, मतलब आज पूरी हो रही है। पहला पत्र भेजा गया उसको दोहराने के लिए खेद व्यक्त, दोहराव की बात जहां पर भी रहेगी, ठीक है, वो अनुस्मारक रहेगा। अनुस्मारक मैंने भी भेजा था आज, पर उस पर गौर बहुत कम लोगों ने किया है, शायद एक दो लोगों ने किया गौर, है ना। आपको व्हाट्सएप ग्रुप में अनुस्मारक आया था, रिमाइंडर जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पर पहली चीज को क्या किया गया, रिमाइंड किया गया, करवाया जाता है, है ना, कि पत्र में पहला जो भेजा गया पत्र था उसका जब दूसरे कार्यालय में कोई भी उत्तर उसका नहीं मिलता है, ठीक है, तो वो पहले वाला ही क्या करेगा, दोबारा एक रिमाइंडर भेजेगा कि मैंने आपके कार्यालय में एक पत्र भेजा था जिसका आंसर मुझे अभी तक जो है वो नहीं मिला है। ठीक है, इस तरीके की बात रहती है ना। तो ये चीज क्या रहेगी आपका, ये हो जाएगा आपका रिमाइंडर। ठीक है, ध्यान रखना इसको। मंजूरी पत्र तो होता है आपका सैंक्शन लेटर, सैंक्शन होता है मंजूरी। त्रुटि सुधार पत्र या शुद्धि पत्र जिसको हम कहते हैं वो था कोरिजेंडम। ठीक है, द्रुत पत्र, इसको तुरंत पत्र भी कहते हैं, ये याद रखना है ना। चलिए नेक्स्ट है, सरकारी कार्यालयों में किसी विचाराधीन पत्र को निपटाने हेतु तैयार की गई लिखित अभियुक्तियों को क्या कहा जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, अगर पढ़ा होगा तो उसके लिए आसान है, लेकिन अगर किसी ने नहीं पढ़ा है तो फिर ये मुश्किल है। सरकारी कार्यालय में किसी भी विचाराधीन पत्र को निपटाने हेतु तैयार की गई जितनी भी लिखित जो अभियुक्तियां रहती हैं उनको हम क्या कहते हैं? शाबाश शाबाश शाबाश। सोलह मिनट हो, सत्रह मिनट हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हमने किए हैं केवल नौ क्वेश्चन, पीछे चल रहे हैं थोड़ा। विचाराधीन पत्र को निपटाने हेतु तैयार की गई लिखित अभियुक्तियां क्या कहलाती हैं? नौ लोगों ने ठीक किया इसको, बहुत बढ़िया, सोच समझ के कर रहे हैं, टाइम लेके कर रहे हैं, अच्छी बात यह है। लेकिन दस लोग गलत कर रहे हैं एंड जो लोग आंसर नहीं कर रहे हैं वो हैं बहुत सारे। ठीक है, तो ये है आपका टिप्पण, टिप्पण यानी कि नोटिंग, ठीक है, इसको ध्यान में रखिए, टिप्पणी करना। नेक्स्ट है टिप्पण के लिए अंग्रेजी में, <laughs> चलिए तो मैंने बता ही दिया, इसमें क्या बचा फिर, ये तो आ ही गया नोटिंग, है ना। ये प्रश्न प्री बाई क्यू में था, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, इसको रहने देते हैं, आगे बढ़ते हैं। टिप्पण में आए संदर्भ जो है वो कहाँ दिए जाने चाहिए? जो संदर्भ वगैरह रहते हैं वो कहाँ दिए रहते हैं टिप्पण में, इसको बता दीजिए। टिप्पण में आए संदर्भ जो है वो कहाँ दिए जाने चाहिए? निशा, रंजना, अंजू एंड निशा, बहुत बढ़िया। यहाँ पर कितने लोगों ने ठीक किया? दस लोगों ने ठीक किया, सात लोगों ने गलत कर दिया। शुरुआत में नहीं रहेंगे संदर्भ, संदर्भ जो रहेंगे वो रहेंगे हाशिए में, ठीक है। जो ऐसे इधर ये आपका पेज है पूरा, ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपने लिखा, ये आप लिख रहे हैं, ये जो इधर उधर जगह छूट गई ना, ये वाला, ये है आपका हाशिए, ठीक है। तो हाशिए में लिखे जाते हैं जो भी आए आपके टिप्पणियां जो वगैरह रहती हैं, जो संदर्भ की इस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है वो यहाँ पर ही लिखा रहेगा, शुरुआत में थोड़े यहाँ लिखेंगे, ये ध्यान रखना। वो इधर जो इधर उधर भाग बचा है, है ना, ये देखना है आपको। टिप्पण में टिप्पणीकर्ता के हस्ताक्षर के अंत में पत्र, हस्ताक्षर अंत में पत्र में किस ओर होते हैं, ये बता दीजिए कि टिप्पण में जो हस्ताक्षर होते हैं अंत में वो किस ओर रहते हैं। शाबाश। ये क्वेश्चन तो गलत नहीं करना है, ये तो सबको पता होना चाहिए आपको। उन्नीस लोगों ने आंसर किया है इसका, तेईस में से चार लोग नहीं दे रहे हैं जवाब। हम्म, चलिए तेरह लोगों ने ठीक किया, छह लोगों ने गलत कर दिया, छह लोग इसको गलत कर रहे हैं। ये होंगे आपके बाईं ओर, दाईं ओर नहीं होंगे, इसी साइड होंगे, लेफ्ट साइड है ना, यहाँ पर आपका आज्ञाकारी वगैरह जैसे ऐसे लिखते हैं ना, वो इधर ही अब सारा कुछ बाईं ओर ही रहेगा, ठीक है, ध्यान देना है। टिप्पण कार्य का अंतिम सोपान किसे कहा जाता है? जो अंतिम सोपान है टिप्पणी का वो किसे कहते हैं? शाबाश शाबाश शाबाश।
टिप्पण कार्य का अंतिम सोपान किसे बोला गया है? निशा, अंजू, नीलम, हिमाचली, इंदुबाला, नमिता, छह लोगों ने ठीक किया है, बाकियों ने यहाँ पर कर दिया गड़बड़। तो अंतिम सोपान बोला जाता है प्रालेखन को। प्रालेखन यानी कि मसौदा लेखन, ठीक है। तो ये आखिर में रहता है देखना टिप्पणी के, जब सब कुछ चीजें हो जाती हैं उसके बाद। ओके, ध्यान देना इसको, ये प्रश्न भी आपको पूछ सकता है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। इनमें से कौन सा नाम प्रारूपण का नहीं है, ये बता दीजिए। प्रारूपण के लिए कौन सा नाम जो है वो इसमें से नहीं दिया जाता? आपके साथ शायद मैंने अनुवाद विज्ञान वाली पीडीएफ शेयर नहीं की थी, है ना। बस तो छोटा सा है, उसमें कुछ खास है नहीं, रिकॉर्डेड क्लास से ही देख लेना, है ना। प्रारूपण का नाम कौन सा नहीं है? बहुत बढ़िया, ये लगभग लगभग सभी लोगों ने ठीक किया है। ये तो इजी था, इसमें कुछ था भी नहीं। आलेखन, प्रलेखन, मसौदा लेखन या फिर इसको प्रारूप भी कहा जाता है, जिसको हम अंग्रेजी में ड्राफ्ट कहते हैं। ये भी आप सब लोग जानते ही हैं। ये प्रश्न पुराने पेपर में आया था। प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया जाता है? अब ये बता दीजिए, जो प्रारूप वो किसके द्वारा तैयार किया जाता है? प्रारूप तो किया जाता है वैसे प्रारूपक के द्वारा, लेकिन उसको बोलते क्या है ये भी आपको बताना है। यहाँ पर मेनली जो काम रहता है, प्रारूपक कौन होता है वो बताना है आपको, है ना। आसान क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, पूछे जाने योग्य प्रश्न है ये भी। यहाँ पर केवल चार लोगों ने ठीक किया इसको, दस लोग बोल रहे हैं कि टिप्पणकार। टिप्पणकार तो टिप्पणी करता है, वो थोड़ी ना करेगा। टिप्पणी करने वाला तो बड़ा जो अधिकारी रहता है, उच्च अधिकारी, वो बोलेगा ना, वो अपने विचार रखेगा कि इस पत्र के जवाब में हमने ये ये चीजें लिखनी है, फिर वो सिर्फ बोलेगा। लिखने वाला तो लिपिक होता है, ठीक है। लिपिक यानी कि जो बिल्कुल मतलब जो क्लर्क होता है वो करता है ना। लेकिन यहाँ पर बोला कि जो ड्राफ्टिंग करता है, जो मसौदा तैयार करता है, वो करता है किसी भी विभाग का अनुभाग अधिकारी। कौन करता है? अनुभाग अधिकारी। तो अनुभाग अधिकारी को बोलते हैं अवर सचिव, ये याद रख लेना।
ठीक है, अनुभाग अधिकारी ही क्या कहलाता है आपका? अवर सचिव। ठीक है, ये याद रखना, ये महत्वपूर्ण है। वित्त सचिव तो नहीं करेगा, वो तो वित्त से संबंधित जो चीजें रहेंगी उसमें ही लिखेगा, लेकिन वो भी तो एक बड़ा नाम है, वो भी सब टिप्पणियां ही देगा। आगे जो काम करेंगे वो करेंगे सेक्शन ऑफिसर वगैरह ही उसका सारा, ठीक है, जिसको अवर सचिव कहते हैं। वरिष्ठ सचिव भी नहीं करेगा, है ना, तो ये ध्यान रखना है आपको। ओके, मोस्ट है ये क्वेश्चन, देखना पूछा जा सकता है, इसलिए इसको पढ़िए। प्रारूपण में संलग्नकों की संख्या लिखना आवश्यक है या किस ओर लिखे जाते हैं? इसको बता दीजिए कि जो प्रारूपण में संलग्नक रहते हैं, है ना, ये जो है वो किस ओर दिए रहते हैं, इनको भी एक बार देख लीजिए। इजी क्वेश्चन, ये आप लोगों ने अभी देखा भी होगा। अभी आजकल जैसे एडमिशन्स वगैरह का दौर चल रहा है, तो उसमें आपके कई नोटिफिकेशन वगैरह आ रही है, उसमें आप लोग दिखते हैं कि कहाँ कहाँ ये प्रति भेजी गई है, कौन कौन सी चीज़ें संलग्न की गई हैं, तो वहाँ से आपको आइडिया होगा कि किस ओर जो है वो रहते हैं। चलिए अभी पता चल जाएगा किस किस ने उसमें ध्यान दिया होगा। हाँ, ग्यारह लोगों ने ठीक किया, लेकिन बाकी लोग यहाँ पर चले गए इधर उधर, आठ लोग। हम्म, ये होता है आपका बाईं ओर ही, ठीक है, जो संलग्नक वगैरह रहते हैं, सारा कुछ बाईं ओर ही रहेगा इसमें भी। प्रारूप लिखते समय दोनों ओर हाशिया दिया जाना चाहिए, क्यों दिया जाना चाहिए, और सॉरी कितना दिया जाना चाहिए, ये देख लीजिए। अब इसका आंसर दीजिए कि जब प्रारूप हम लिखते हैं तो उसमें हाशिया जो है वो दोनों ओर दिया जाना चाहिए, ज्यादा, बिल्कुल कम, बिल्कुल थोड़ा, या फिर टिप्पणी के अनुरूप, या फिर बिल्कुल भी नहीं। अब आपको बताना है कि इसमें क्या होगा आंसर। शाबाश शाबाश शाबाश। निशा हिमाचली, उपिंदर, स्मृति शर्मा एंड बबली शर्मा, ये किया कितने लोगों ने ठीक? केवल पांच लोगों ने। नौ एक दस तीन तेरह लोग इसको गलत कर रहे हैं, चार पांच लोग इसमें आंसर दे नहीं रहे हैं, पांच छह लोग, क्या बात है।
तो मैंने बताया था उस दिन भी आपको कि ये पर्याप्त मात्रा में रखना चाहिए हमें, भाग पर्याप्त का मतलब काफी ज्यादा, ठीक है, जिसकी जितनी जरूरत है। जरूरत का मतलब ये है कि इसमें थोड़ा नहीं रहता कभी भी ये हाशिया देखना, हाशिया इसलिए ज्यादा रहेगा और लाइनों के बीच में भी गैप इसलिए ज्यादा दिया जाता है कि ताकि हम कुछ इसमें ऐड भी कर सकें बाद में, अगर कोई चीज ऐड करनी हो, इसलिए जो है प्रारूप में ज्यादा रखा जाता है इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर, किसी प्रकरण, घटना या स्थिति विशेष की क्रमिक जानकारी को प्रस्तुत करना क्या कहते हैं? ये क्या है भाई, ये कौन सी वाला है, इसको बता दीजिए कि किसी प्रकरण, घटना या स्थिति विशेष की क्रमिक जानकारी देना क्या कहलाता है। ये क्वेश्चन गलत नहीं करना है, कोई भी इस प्रश्न को गलत नहीं करेगा। तेईस के तेईस लोगों ने आंसर देना है इसका। यूं खाली बैठने से क्या मिलेगा, कुछ तो कर लीजिए। शाबाश शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। नौ लोगों ने ही ठीक किया, सात तीन दस और दो बारह, बारह लोगों ने आंसर गलत कर दिया। देखिए यहाँ पर घटना और स्थिति से याद रख लेना था। किसी घटना की हम क्या करते हैं, रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं ना, रिपोर्ट को हिंदी में क्या कहते हैं, प्रतिवेदन कहते हैं। याद रखना, ये बताया था लेकिन पढ़ा नहीं। नीलम एंड रुचि का आप नहीं दे रहे हैं आंसर, क्या बात है। हम्म, तो प्रतिवेदन को याद रखिए। पल्लवन की शैली कौन सी होती है, ये प्रश्न बहुत जरूरी क्वेश्चन है ये भी। पल्लवन की शैली क्या है? शाबाश शाबाश शाबाश। पल्लवन की शैली, हम्म, यहाँ पर ग्यारह लोगों ने ठीक किया है, दो चार दो छह सात, सात लोगों का आंसर हो गया गलत। ये लिखा जाता है व्यास शैली, शैली में, ठीक है। व्यास शैली यानी कि पल्लवन में थोड़ा सा चीजों को क्या किया जाएगा, ज्यादा मतलब विस्तार से उनको रखा जाएगा। तो व्यास शैली में यही रहता है कि जहां पर लेखक या फिर जो प्रतिवेदक है, जो भी उस चीज को बताता है किसी वाक्य को, तो जैसे मान लीजिए एक वाक्य मैंने बताया था कि कोई भी आपको दे, दे दिया जाएगा परहित सुख नाही, ठीक है, कि परोपकार से बढ़कर कोई चीज नहीं है, इसको थोड़ा सा विस्तार से बताना है भाई, तो वो पल्लवित करना हुआ, यानी कि यहाँ पर व्यास शैली रहेगी। समाज शैली यानी कि संक्षिप्तता रहेगी, तो संक्षिप्तता इसमें नहीं रहेगी, ये चीज ध्यान रख लेना। वर्णनात्मकता और किस्सा गोई, ये हालांकि इसमें हो सकती थी, लेकिन सबसे सटीक आंसर इसमें जो है वो व्यास ही रहेगा, ठीक है, ये याद रखिए, ये महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में अनुवाद दिवस किस वर्ष से मनाया जाने लगा? अनुवाद विज्ञान से संबंधित ये क्वेश्चन है, इसको बताइए अब कि जो विश्व में जो है अनुवाद दिवस जो है वो किस वर्ष से मनाया जाने लगा। हम्म, कल्पना, निशा, अंजू, रंजना, कितने लोगों ने? बारह लोगों ने इसको ठीक किया है एंड कुछ कुछ लोगों ने इसको गलत कर दिया। हम्म, गलत नहीं करना था ये, है ना। चलिए, तो ये 2017 से विश्व में मनाया जाने लगा। और कब मनाया जाता है ये, किस दिन मनाया जाता है अनुवाद दिवस? हम्म, निशा ने आंसर तीस सितंबर, यस।
पर
हम्म, ठीक है। नेक्स्ट है, अनुवाद शब्द मूलतः किस भाषा का शब्द है? इजी क्वेश्चन, इतना आसान क्वेश्चन कहाँ मिलेगा? अनुवाद शब्द मूलतः किस भाषा का शब्द है? अनुवाद शब्द किस भाषा का शब्द है? हम्म, आठ लोग गलत कर रहे हैं इसको, क्या बात है, इतना आसान क्वेश्चन लैटिन का कर दिया, वो तो ट्रांसलेशन था, ये था लैटिन भाषा से, हालांकि ये तो अंग्रेजी का है वैसे, लेकिन मेन जो शब्द है वो है लातिनी भाषा का, ठीक है, ध्यान देना था इसको। इसमें ट्रांस का मतलब होता है आर पार, लेशन का मतलब होगा ले जाना, ऐसे करके था ना ये। लेकिन यहाँ पर अनुवाद जो है ये संस्कृत का शब्द है और मूल शब्द इसमें है वद धातु से बना हुआ वाद शब्द। वाद में लगा अनु उपसर्ग, ठीक है, कौन सा उपसर्ग लगा इसमें? अनु उपसर्ग लगा और वाद के साथ जुड़कर इसने अनुवाद बनाया। अनु का मतलब हुआ पीछे, और वाद का मतलब हुआ बोलना या दोहराना, ठीक है, वही चीज है, ठीक है, इसको आप कहेंगे। फिर याद रखिएगा इसको, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। अनुवाद विज्ञान में जिस भाषा में अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहा जाता है, इसको बता दीजिए आप। ये प्रश्न तो बार बार आता ही रहता है, यहाँ से कोई गड़बड़ की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। जो लोग इसको गलत करेंगे ना, उसका मतलब ये है कि उसने आज पढ़ाई नहीं की है जरा भी। और ये प्रश्न LT Commission में भी आया है पहले, और LT TET में भी आया हुआ है। LT TET तो आप सब लोगों ने दिया ही होगा, बार बार आता रहता है ये प्रश्न। और एचपी यूनिवर्सिटी वालों का तो सब, का तो सबसे पसंदीदा क्वेश्चन है ये। एमए वालों को तो ज़रूर पूछते हैं, जो एमए एंट्रेंस टेस्ट रहता है, है ना। तो चलिए देखते हैं कौन करता है इसका आंसर गलत। हा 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 हा, दस लोगों ने गलत कर दिया। इसका मतलब क्या समझूं मैं? मतलब ये है कि सबसे आसान काम था ये, रोटी खाने जितना। और ये पहली क्लास में ही बता दिया था मैंने कि भैया पहली क्लास जब हम भाषा के बारे में पढ़ रहे थे उस वक्त ही बता दिया था कि लक्ष्य भाषा भी होती है, कुछ स्रोत भाषा भी होती है, है ना। अनुदित भाषा कैसे होगी? लेकिन यहाँ पर अनुवाद विज्ञान में लिखा है हमने कि भाई इसका मतलब क्या हो, ये होगा लक्ष्य भाषा। याद रखिए इसको। भारतेंदु के अनुसार अनुवाद का लक्ष्य क्या होता है? चैट सेक्शन में नहीं देना है आंसर बबली, आंसर जो है लाइव पोल में ही कीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है भारतेंदु के अनुसार अनुवाद का लक्ष्य जो है वो क्या होता है, इसको बता दीजिए। शाबाश। यहाँ पर सत्रह लोगों ने ठीक किया है, दो लोग ही गलत कर रहे हैं। हम्म, दो लोग इसका आंसर जवाब दे रहे हैं। देखिए उसने बोला था कि जो सुंदरता है और जो कलात्मकता है उसकी रक्षा करना जरूरी है कि भाई जो सौंदर्य पहले लेखक ने रखा था वही सौंदर्य जो है वो दूसरे लेखक को बनाए रखना आवश्यक है। और सौष्ठव यानी कि जिस शैली से, जिस स्टाइल से, जिस अंदाज से पहले वाले विद्वान ने उस बात को कहा है पहली भाषा में, दूसरी भाषा में भी वही सौष्ठत्व जो है वो हमें रखना पड़ेगा। मूल भावों की रक्षा करना, ये लगभग सभी विद्वानों ने वैसे कहा, अधिकतर विद्वान लिख सकते हैं आप सभी की जगह, अधिकतर विद्वानों ने बोला कि अनुवाद में क्या रहेगा, अनुवाद का लक्ष्य है जो भी मूल भाव है उनकी रक्षा करना, लेकिन समतुल्यता की रक्षा करना ये बताया था कैटफोर्ड ने।
किसने? कैटफोर्ड, कि भाई अनुवाद होना चाहिए समतुल्य, पहले वाले के तुलना के बराबर। संदेश की रक्षा करना, ये किसने बोला था? ये बोला था न्यूमार्क ने। ये भी याद रखिएगा, न्यूमार्क एक विद्वान रहे हैं, उसने बोला कि भाई इसमें क्या है, संदेश, जो पहला संदेश था उसी संदेश को दूसरी भाषा में भी दिया जाना चाहिए, वो है अनुवाद का लक्ष्य। लेकिन मेन चीज याद रखिएगा यहाँ पर मूल भावों को, भावों की रक्षा करना। किस विद्वान ने समस्त अभिव्यक्ति को अनुवाद नाम दिया है? बहुत जरूरी है ये क्वेश्चन भी कि जितनी भी अभिव्यक्तियां हैं वही अनुवाद है। यह कथन जो है वो किसका था? समस्त अभिव्यक्ति अनुवाद हैं। शाबाश शाबाश शाबाश। हम्म, बारह लोगों ने ठीक किया इसको, कुछ लोगों ने इसको कर दिया गलत। ऐसा क्यों? शुक्ल ने तो नहीं बोला था। शुक्ल ने क्या बोला? शुक्ल ने बोला कि एक भाषा के पाठ को दूसरी भाषा में सृजित करना अनुवाद है, है ना, दूसरी भाषा में सृजित करना बोला था इसने। ओके, इसको देखिए यहाँ पर ये राइट आंसर था सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ठीक है, ध्यान रखना है। ओके, हरिवंश राय बच्चन ने तो बोला था कि भाई अनुवाद में अनुवादक का जो व्यक्तित्व रहता है। ठीक है, ये बात इसने बोली थी। नेक्स्ट है, मूल भाषा के संदेश को लक्ष्य भाषा में समतुल्य रूप में प्रस्तुत करना ही अनुवाद है। यह कथन किसका है? चलिए इसका आंसर बता दीजिए। कथन से रिलेटेड प्रश्न तो आपको ठीक करने हैं, थोड़े से ही तो कथन है इसके संदर्भ में, अनुवाद के बारे में या अनुवाद जो लाइनें हैं। मूल भाषा के संदेश को लक्ष्य भाषा में समतुल्य रूप में प्रस्तुत करना अनुवाद है, ये बात किसने बोली थी? हम्म, आठ लोगों ने ठीक किया इसको, बाकी लोग गलत कर रहे हैं। ये बोला था नायडा ने। ठीक है, बाकियों ने भी जो जो चीजें कही हैं वो देख लेना। ये प्रश्न इस बार LT TET में पूछा हुआ था, है ना। नेक्स्ट है, टीका व साहित्य में प्रयुक्त जो अनुवाद कहलाता है वो कौन सा अनुवाद रहता है उसमें? टीका साहित्य में कौन सा अनुवाद रहता है?
ये क्वेश्चन तो बहुतों ने कर लिया, बहुत जल्दी कर लिया। शाबाश, बारह लोगों ने ठीक किया है, तीन तीन छः और दो आठ, आठ लोगों ने गलत जवाब दिया एंड बाकी बाकी यहाँ पर दो लोगों ने आंसर नहीं किया है। टीकाओं में रहता है आपका व्याख्यानुवाद या साहित्य में जो व्याख्या करते हैं ना साहित्य की हम, वो रहेगा इसमें, ठीक है। आशु अनुवाद तो खासकर आपका जो संसद वगैरह में, और दूसरा आपका जो ये भाषण इत्यादि में यहाँ पर आशु अनुवाद रहता है, जिसको तुरंत अनुवाद या शीघ्र अनुवाद कहते हैं। छाया अनुवाद, भाव अनुवाद रहता है, जिसमें हर एक व्यक्ति जो है वो सुनने के पश्चात या किसी भी कॉन्टेक्स्ट को देखने के पश्चात या टेक्स्ट को देखने के बाद अपनी अपनी समझ के आधार पर जब अनुवाद करता है तो वो छाया अनुवाद कहलाता है, ठीक है। सारा अनुवाद यानी कि संक्षिप्त अनुवाद। किस प्रकार का अनुवाद सुपाठ्य, रोचक और प्रवाहपूर्ण होता है? ये अच्छा क्वेश्चन है। आप बोलेंगे कि सारे अच्छे ही हैं, है ना, मुझे तो अच्छे लग रहे हैं, बाकी आप लोग जाने अब कि भाई कैसे थे क्वेश्चन। किस प्रकार का अनुवाद सुपाठ्य, रोचक और प्रवाहपूर्ण होता है? शाबाश शाबाश शाबाश। हम्म, यहाँ पर हैं केवल नौ लोगों के आंसर ठीक। रंजना एंड हिमाचली ने सबसे पहले जवाब दिया, बहुत अच्छी बात है। तो ये है आपका भावानुवाद। तो भाव ही होते हैं ना अच्छे पढ़ने योग्य, सुपाठ्य पढ़ने के लिए जो अच्छा हो। देवनागरी का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पर मिलता है? बहुत इजी क्वेश्चन। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ये प्रश्न भी आपको बताया हुआ है क्लास में, सारे ही क्वेश्चन जो है वो पीडीएफ से ही रखे हैं, जो आपको स्टडी मटेरियल सेक्शन में दिया हुआ है उससे संबंधित ही है सारा का सारा पेपर, है ना। तो देवनागरी का सर्वप्रथम उल्लेख तेरह लोगों ने ठीक किया इसको, बहुत सारे लोगों ने इसको गलत कर दिया फिर से। यह आठवीं शती के गुजराती राजा जयभट्ट के शिलालेखों में, है ना। आठवीं शती की जो गुजरात के राजा जयभट्ट थे, इनके शिलालेखों में हमें पहले पहल जो है वो देवनागरी लिपि का उल्लेख मिलता है। ध्यान देना इसको, ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है। देवनागरी लिपि का विकास जो ब्राह्मी की किस शाखा से हुआ है, ये भी आपको पता होना चाहिए, कई बार ये भी प्रश्न पूछता है, ठीक है। राजभाषा नियम 1976 के अनुसार देश भर के सरकारी कार्यालयों को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। निम्न में से क वर्गीय क्षेत्र में कौन सा नहीं है? चलिए इसको भी बताइए, क वर्गीय क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा नहीं है? हम्म, केवल चार पांच पांच लोग ठीक कर रहे हैं, बाकी लोग क्यों नहीं दे रहे हैं इसका जवाब भाई? ऐसा क्या हो गया? हम्म, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर नहीं किया, ऐसा क्यों? तो झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, दिल्ली, ये है हिंदी भाषी। जो भी हिंदी भाषी राज्य हैं उसके अंतर्गत आने वाला जो सरकारी कार्यालय है वो आते हैं आपके क वर्गीय, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि क वर्गीय कौन सा नहीं है, तो ये था महाराष्ट्र। महाराष्ट्र क्या रहेगा आपका? ये रहेगा आपका ख वर्गीय, ठीक है, यानी कि ख श्रेणी का राज्य है ना, ये ध्यान रखना है आपको, जहां पर द्विभाषिक नीति जो है अपनाई जाती है। संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद 343 से 351 तक किस नाम से विख्यात है? चलिए इसके बारे में बता दीजिए। ये जो 343 से 351 तक जो भी चीजें रही उसको एक नाम दिया गया, वो क्या नाम था ये आपको बताना है यहाँ पर। चलिए इसके बारे में बता दीजिए।
क्या बात है, बहुत अच्छा, इसको सबने ठीक किया, आयंगर फॉर्मूला। ठीक है, तो ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, बहुत ज़रूरी प्रश्न हो सकता है ये भी, है ना, कि इसको आयंगर फॉर्मूला के नाम से जाना जाता है। आ सकता है ये प्रश्न आपको, तो थोड़ा सा आपने इसको भी देखना एक बारी। ओके, चलिए, ये यहाँ पर जो फ्रैंक एंथनी रहा ना, इसने जो है सबसे पहले अंग्रेजी को आठवीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, लेकिन जिसे स्वीकार्यता नहीं मिली। तो ये वाला नाम भी आप जरूर याद रखें। यहाँ पर जो बाल गंगाधर तिलक है, बाल गंगाधर तिलक ने देवनागरी फॉन्ट जो है वो सबसे पहले तैयार किया था, जिसको तिलक फॉन्ट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये भी आप याद रखें, हो सकता है इससे भी आपको प्रश्न जो है वो पूछा जाए। इसके साथ साथ आगे क्या लिखा है, आगे लिखा है देखिए मालवीय। तो पंडित मदन मोहन मालवीय ने क्या किया, इसने 1900 में जो आपका अदालत वगैरह रहा है उसमें जो है हिंदी को प्रतिष्ठित करने का काम इसने किया था। ठीक है, तो एक बार ऐसे करके इसको आप ध्यान दें, बाकी यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। आठवीं अनुसूची में शामिल कौन सी भाषा नहीं है? ये प्रश्न तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं करने हैं। आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा कौन सी नहीं है? बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोगों ने इसको ठीक किया है। यहाँ पर दो तीन लोगों ने गलत कर दिया, तीन नहीं कुछ कुछ और लोगों, पांच सात लोगों ने इसको गलत कर दिया। देखिए कोंकणी, सिंधी, मैथिली ये सारी थी आपकी शामिल आठवीं अनुसूची में, लेकिन मगही जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आती, इसको ध्यान में रखना है आपको। ठीक है, एक बार इसको देखिएगा आप लोग। नेक्स्ट यहाँ पर किस बोली की विशेषता औकारांतता है? औकारांत भाषा कौन सी है, ये प्रश्न आपको पूछ सकता है। तो चलिए अब बताना है आपको इसका आंसर।
शाबाश। औकारांतता जो है वो किसकी विशेषता नहीं है, ये बोला गया है यहाँ पर, इसको बताना है आपको। सॉरी, औकारांतता है बोला था, नहीं नहीं पूछा है। ये आठ लोगों ने ठीक आंसर किया, कुछ लोगों ने गलत कर दिया। यहाँ पर था आपका ब्रजभाषा, तो ब्रजभाषा ओकार बहुला भी रहेगी और औकारांतता भी इसमें रहेगी। ये नेट में भी और टेट में भी दोनों ही पेपरों में ये प्रश्न पूछा हुआ है, तो आगे भी पूछा जा सकता है, इसलिए थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिए। अवधि जो रही ये थी आपकी वाकारांत, यानी कि इसमें वा की साउंड रहेगी लास्ट में, ठीक है। कौरवी तो आपकी आकार बहुला है, ये तो आप सब लोग जानते ही हैं, इससे भी आपको प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है। कौरवी से भी प्रश्न आपको आ सकता है, अवधि को भी पढ़ लीजिए एक बारी। नेक्स्ट है यहाँ पर किस बोली का अन्य नाम जो है बैसवाड़ी है, ठीक है। इसको देखिए एक बारी, बैसवाड़ी के नाम से किस बोली को जाना जाता है। शाबाश शाबाश शाबाश। हम्म, बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोगों ने ठीक किया इसको, कुछ कुछ लोगों ने गलत कर दिया। फिर से जिन लोगों ने गलत किया वो ठीक कर लीजिए इसको। अवधि को माना जाता है बैसवाड़ी और इसके साथ साथ इसको कौशली के नाम से भी जानते हैं। ब्रज को पिछले क्लास में पढ़ा था, जिसको पिंगल भी बोलते हैं, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ अन्य जो नाम है जैसे ब्रजबुली भी रहा, लेकिन इसके साथ साथ जादवटी भी रहा है ना, उनको भी थोड़ा सा आपने देखना। ब्रज भाषा का अन्य नाम एक अंतर्वेदी भी रहा है, जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। कौरवी का था खड़ी बोली, और तो बहुत सारे नाम है। वेदों की भाषा को क्या नाम दिया गया है, चलिए इसको बता दीजिए। ये रहा लाइव पोल आपके लिए। वेदों में जो भाषा रही उसको क्या बोला गया है, इसको गलत कौन करेगा? बहुत ही आसान प्रश्न है ये, अगर इसको गलत कर दिया तो फिर समस्या हो जाएगी।
वेदों की भाषा, और ये मैंने क्लास में आपको बताया भी था, बहुत अच्छे से बताया है इनके बारे में, एक बार इसको याद रखिए। हम्म, यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है गच्चा खा गए, चार चार आठ तीन ग्यारह लोग जल्दबाजी में थे ऐसा लगा मुझे, है ना। तो बबली ने सबसे पहले कर दिया। देववाणी बोला जाता था लौकिक संस्कृत को, ठीक है। वेदों की भाषा थी वैदिक संस्कृत। बहुत सारे लोगों ने सोचा ये वैदिक लिखा है, ये दैविक है, है ना, ये वैदिक नहीं था, ये दैविक था। फिर से पढ़ लीजिए इसकी वर्तनी एक बार। आगे लिखा है वेदों की भाषा छंदस या छांदस या वैदिक या फिर वैदिकी, ये हैं इसके अन्य नाम, ठीक है। छंदस, छांदस, वैदिक या वैदिकी, या फिर इसे ही बोला जाता है कौन सी, प्राचीन संस्कृत, ठीक है, याद रखना है इसको, प्राचीन संस्कृत। ध्यान दीजिए, ये अब पेन टैब मुकर गया मेरा वाला, मैंने नहीं लिखना है भाई, ऐसा लग रहा है मुझे ये थक गया अब, इसको याद रखिए, है ना। ये इतने सारे नाम जो हैं इसी के ही हैं, ठीक है। तो वेदों की भाषा वैदिक संस्कृत, पुराणों की भाषा लौकिक संस्कृत, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न क्या था, जिसे हम शुद्ध हिंदी कहते हैं वस्तुतः वह क्या है। चलिए इजी क्वेश्चन, इतना इजी क्वेश्चन कहाँ रहता है। जिसे हम शुद्ध हिंदी कहते हैं वो वास्तव में क्या है। हम्म, बहुत अच्छे, इसको सबने ठीक किया है। यह है आपकी परिनिष्ठित भाषा या शुद्ध भाषा या टकसाली भाषा या परिमार्जित भाषा। उर्दू मिश्रित हिंदी के समर्थक कौन थे इनमें से? ये प्रश्न बहुत बार रिपीट होता रहता है, बहुत बार पूछा भी गया है इसको। यहाँ पर एक बार फिर से आपको दिख गया है ये, उर्दू मिश्रित हिंदी के समर्थकों में शामिल कौन सा है, कौन सा नहीं है।
शाबाश, बहुत बढ़िया। ग्यारह लोगों का सही आंसर है और कुछ लोगों का आंसर गलत हुआ है। ये है राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, उर्दू मिश्रित हिंदी इनकी रही। लल्लू लाल ब्रज मिश्रित हिंदी के समर्थक रहे। राजा लक्ष्मण सिंह ये संस्कृतनिष्ठ हिंदी के समर्थक थे और सदल मिश्र ने भी पूर्वीपन या व्यवहारिक जो खड़ी बोली हिंदी रही उसका समर्थन किया था। याद रखिए, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। किन दो भाषाओं को दो बोली न्यारी न्यारी कहा गया है? चलिए इसको भी बता दीजिए, किन दो भाषाओं को दो बोली न्यारी न्यारी बोला गया है? <clears throat> बहुत फेमस पंक्ति रही है ये, देखना। हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं। बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोगों ने सही आंसर किया इसका, है अच्छी बात है। लेकिन पांच लोग इसको गलत कर रहे हैं। ये जो पांच लोग हैं ये या तो ये पढ़ते नहीं हैं या फिर इन्होंने क्लास नहीं लगाई है पीछे, ऐसा लग रहा है मुझे। हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं। हिंदी यहाँ के हिंदुस्तानी और हिंदुस्तानी का मतलब हिंदी यहाँ के हिंदू और उर्दू यहाँ के मुसलमानों की भाषा है। ये कथन था राजा किसका था? शाबाश, कौन बताएगा कथन किसका रहा?
शिव प्रसाद सितारिंद।
राजा लक्ष्मण सिंह लक्ष्मण सिंह।
राजा लक्ष्मण सिंह, यस। सितारे हिंद ने नहीं दिया था, सितारे हिंद का नहीं है ये, राजा लक्ष्मण सिंह का है ये, ठीक है, ध्यान दीजिए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका के संपादक कौन थे? इजी क्वेश्चन, इतना इजी क्वेश्चन कहाँ रहता है? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। चलिए चलिए शाबाश। ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका के संपादक का नाम आपको बताना है।
बहुत अच्छे, ठीक है जी। इसको जो लोग गलत कर रहे हैं, ये है नब, बाबू नवीन चंद्र राय, इसने चलाई थी सुधाकर, इसका संपादन किया था इसने, ठीक है। राजा लक्ष्मण सिंह की थी प्रजा हितैषी। भारतेंदु हरिश्चंद्र की रही तीन पत्रिकाएं जो कि आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। प्राचीनतम जनभाषा किसे बोला गया है, चलिए इसको बता दीजिए। प्राचीनतम जनभाषा किसे बोला जाता है? हम्म, ये बहुत कम लोगों ने किया, ठीक, ऐसा क्यों, भूल गए इसके बारे में। प्राकृत को कहा जाता है प्राचीनतम जनभाषा, ये है प्रथम देशी भाषा या ग्रामीण भाषा, ठीक है, याद रखिएगा इसको। ओके, लोक संस्कृति यानी कि लोक भाषा। विश्व के सबसे बड़े भाषा परिवार में शामिल भाषा कौन सी नहीं है, ये बता दीजिए। ये प्रश्न भी आपको याद रख लेना है कि विश्व का सबसे बड़ा जो भाषा परिवार है उसमें शामिल भाषा कौन सी नहीं है। ये भी समस्या है एक कि अब इसमें क्या होगा। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है, वो तो लगभग लगभग सभी को पता ही है आपको, है ना। लेकिन अगर किसी को नहीं है पता तो फिर समस्या होगी। ये हमने पहली या दूसरी क्लास में ही पढ़ लिया था, है ना, तो पुरानी क्लासेस को देख लीजिए फिर से। केवल चार लोगों ने किया इसको ठीक। यहाँ पर है आपका तुर्की, तुर्की किसमें है? यूराल अल्ताई परिवार में। बाकी लातीनी, हिंदी ये जो है आपकी भारोपीय में आती हैं, तो सबसे बड़ा परिवार है भारोपीय परिवार, ठीक है, ये याद रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भाषा और बोली के बीच के वर्ग को भाषा वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया? भाषा और बोली के बीच का वर्ग, बहुत ही इजी क्वेश्चन, पता होना चाहिए आपको इसके बारे में भी। भाषा और बोली के बीच का जो वर्ग है, शाबाश, नौ लोगों ने ठीक किया इसको, बाकी लोगों ने कर दिया गलत। तो उसको कहते हैं हम उपभाषा, ठीक है। परिनिष्ठित तो शुद्ध भाषा होता है, विभ्रष्ट यानी कि जो कि आपकी अच्छी भाषा नहीं है, है ना। नेक्स्ट है यहाँ पर ओकार बहुला कौन सी इसमें से नहीं है? ओकार बहुला नहीं है। बोलियों को मैंने कहा था कि इनको पढ़ लेना ढंग से। ओकार बहुला बोली कौन सी नहीं है? हम्म, बहुत अच्छे। ये है आपकी हरियाणवी, ये थी आकार बहुला, ठीक है। ध्यान रखिए इसको, प्रश्न ये भी महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। हरियाणवी यानी कि बांगरू, ठीक है। ब्रज बुंदेली कन्नौजी, ये है आपकी ओकार बहुला, ठीक है। नेक्स्ट है, उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति भाषा कहलाती है। इसको एक बार बताइए कि यह पंक्ति जो है वो भाषा के बारे में किसने बोली थी? शाबाश। उच्चरित ध्वनि संकेत की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति क्या कहलाती है? यह है आपका भाषा। लेकिन ये कथन जो है ये दिया किसने था? ये वाला प्रश्न आपके सामने। हम्म, बहुत कम लोगों ने किया इसको। पुराना पेपर देखा किसी ने तो उसमें ये प्रश्न पूछा गया हुआ है, देवेंद्र शर्मा, ठीक है। इसको देखना, बाकी लोगों ने भी पंक्तियां बोली हैं, बड़ी महत्वपूर्ण पंक्तियां, उनको पढ़ना है आपको सबको। भाषा योग वशिष्ठ किसकी रचना है ये आप सब लोग जानते हैं, राम प्रसाद निरंजनी की। नेक्स्ट है, चलिए इसको बता दीजिए। पंचम अक्षर के स्थान पर अनुस्वार के प्रयोग का प्रस्ताव रखने वाले जो व्यक्ति थे वो कौन थे? कि भाई जो पंचम अक्षर है उसके स्थान पर जो है क्या है, अनुस्वार यानी कि जो अंक की बिंदी है वो ही लगनी चाहिए। ये प्रस्ताव जो है वो किसने रखा था?
देवनागरी लिपि में जो सुधार के प्रयास थे ना, उसमें पढ़ा होगा आप लोगों ने ये। अगर देवनागरी वाली क्लास आप लोगों ने देखी है तो उसमें आपको जरूर ये चीजें मिलेंगी। हम्म, केवल सात लोगों ने किया इसको ठीक, बाकी लोगों ने इसके बारे में नहीं पढ़ा है, तो पढ़ लीजिए, अभी भी वक्त है। ये है श्याम सुंदर दास। टेंडर का हिंदी पर्याय। चलिए यहाँ के बाद के क्वेश्चंस को हम बिना पोल के करेंगे, नहीं तो टाइम ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले टेंडर का हिंदी पर्याय जो होता है वो होता है निविदा, सूचना, नोटिफिकेशन, पेशगी यानी कि जो आपका एडवांस, जो पिछले कलम ने पढ़ा था, अग्रिम जिसको कहते हैं, आवती रहता है आपका जो पत्र है, ठीक है, उससे संबंधित। नेक्स्ट है यहाँ पर अनुमोदन के लिए उचित पर्याय कौन सा है, तो यह है अप्रूवल। ठीक है, अप्रूवल यानी कि आपका अनुमोदन, इसको याद रखिए, ये प्रश्न पूछता है बहुत बार। सैंक्शन मीन्स आपका स्वीकृति या मंजूरी, ग्रांट हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, गारंटी आप सब लोग जानते हैं। लाइसेंस का हिंदी पर्याय क्या है, तो लाइसेंस का हिंदी पर्याय होगा आपका अनुज्ञप्ति। पूछते हैं इसको, ध्यान देना, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। विज्ञप्ति क्या है, प्रतिनियुक्ति क्या है और प्रज्ञप्ति क्या है, इनको भी देख लेना। ठीक है, नेक्स्ट है उद्घोषणा के लिए उचित पर्याय कौन सा है? उद्घोषणा, हम्म, का प्रोक्लेमेशन।
ए।
ठीक है, लेकिन यहाँ पर अनाउंसमेंट भी कई बार हो जाता है, लेकिन एग्जैक्ट इसका रहेगा आपका ये वाला ही। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर एफिडेविट का हिंदी पर्याय कौन सा है? एफिडेविट,
हलफनामा।
हल्फनामा।
हाँ, हलफनामा होगा आपका एफिडेविट। बंध पत्र जो रहेगा देखना, ये होगा बॉन्ड पेपर, इसको याद रख लेना। मंजूरी तो मैंने आपको पहले बता दिया, सैंक्शन लेटर। और रोजनामचा क्या होता है?
सर
हम्म, शाबाश, है किसी को पता? चलिए ये आपके लिए होमवर्क है, इसको ढूंढ के लाना है ना। तो ये थे आपके हंड्रेड क्वेश्चन। हम्म,
सर नहीं पता।
नहीं पता? ढूंढिए इसको, ढूंढ के लाइए।
नो। <laughs>
हम्म, तब रहेगा पता, ऐसे नहीं रहेगा। ठीक है, तो सौ प्रश्न थे यहाँ पर, बहुत सारे लोगों ने गलतियां की हैं, बहुत सारे लोगों ने आंसर नहीं किए हैं। पढ़ लीजिए, अभी भी मौका है, नहीं तो फिर बाद में टाइम नहीं मिलेगा आपको। जब सारा सिलेबस इतना कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो फिर क्या देखेंगे, किस चीज को देखेंगे, है ना। तो अभी धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं हम, तो इसी चाल के साथ पढ़ते रहिए, काम तभी बनेगा।